हलो एविवन इंडियन एरफोस अगनीवीर के एडमिट काड आ चुके हैं अब हमें एक्जाम सेंटर पर जाना है 24 तारिक से इसके जो एक्जाम्स हैं यानि कि 24 जोलाई से एक्जाम्स के स्टार्ट हो जाएंगे और बहुत सारे लोगो डाउट आ रहे हैं कि एक्जाम्स रुपय क्या क्या लेकर जाना है चलिए बिना किसी देरी के इस बीडियो को हम स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले बात आती है कि हम एक्जाम्स सेंटर पर जाएंगे तो क्या पहन के जाना है टीशेट या फिर शर्ट यह कोई मामली सवाल नहीं है क्योंकि कोश्ट गार्ड टीशेट वियर करके जानी है एक्जाम्स सेंटर पर वह भी हाफ टीशेट आप फुल टीशेट भी वियर करके नहीं जाना सिर्फ हाफ टीशेट आपको वियर करके जानी है और शर्ट को तो बिल्कुल एगनूर ही करना है अग दूसरी चीज़ आती है हम आधर कार्ड लेकर जाए या फिर pen card लेकर जाएं तो इसका सीधा से जवाब है जो आपने अपने application form में submit किया है अगर आधार कार्ड समिट किया है तो आपको आधार कार्ड लेकर जाना है और अगर आपने pen card submit किया है तो आपको अपना pen card लेकर जाना है इसके बाद आता है 10th और 12th की मार्क शीट आपको दोनों मार्क शीट में से कौन सी मार्क शीट लेकर जानी है तो वहाँ पर मार्क शीट मंगाने का एक ही परपस होता है आपकी date of birth यानि वह लोग आपकी डियो भी सिर्फ वेरिफाई करना चाते हैं कि जो exam form में इन्हें फिल की है क्या वह सही है कि नहीं है तो आधरकार से वेरिफाई नहीं हो सकता है इसलिए 10th की मार्क शीट वो लोग मंगाते हैं तो आप लोग 12th की मार्क शीट भला ही न ले जाए लेकिन 10th की मार्क शीट आपको ले जानी पड़ेगी अब नेक्स ची जाती है आपको पैन ले जाना बिलकुल भी नहीं भूलना है आपको ब्लू या ब्लैक पैन मैंसे कोई एक पैन आपको ले जाना पड़ेगा जातर एक्जाम्स में ब्लैक बॉल पैन ही चलता है तो आप ब्लैक बॉल पैन लेके जाएं जैल पेन याँ पे नहीं चलेगी सिर्फ बॉल पेन याँ पे चलेगी तो आपको black ball pen लेके जाना है exam center पे अब उसके बाद photos के बाद करते हैं तो 2 photos आपको चाहिए और ये photos वही होंगे जो आपने application form में लगाए थे खुश्त होगा ये भी doubt था बदाउट से लेड वाले और से लेड वाले तो यह कूछ चीज यह तो आपको ऐर्ट एकल जैना है आपको टीशेट और शियर्ट रही हो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक्यू सो मच जय हिंद।